और चुलिए इसी बीचे कोड़ा आज़ो खबर आपको बता दें जहां इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है एहम खबर इस वक्त की आपको बता दें लंपी वाइरस के चलते प्रदेश बंद कि राज़ानी जैपूर में बंद का आशांखिक आसर देखने को मिल रहा है जहां इस वक्त की परीकमर आपको बता दें कई वैपारियों ने खुद की एक्षा से दुकानों को बंद रखी है सोचल मीडिया पर राजस्थान बंद हो रहा है ट्रेंड ग्रामीन और अंचलों मे बंद का काफी असर देखने को मिल रहा है तो पूरे राजस्थान बंद का यह सर देखने को मिल रहा है चौहां आपको बता दे लंपी वाईरस के चलते प्रदेश बंद का आवहन किया क्या है जहां दुकान दारों और वैपारियों के द्वारा अपनी मर्जी से भी कई प्रदेश भर में यह इस्थिति देखने को मिल रही है जहां राजधानी चैपुन में भी इस्थिति देखने को मिल रही है यह एक्स्लिउसिफ तस्वीर है आपको इंजियन यूज़ राजस्थान की टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आज सोचल मीडिया पर राजस्तान बंद का आवान किया गया है ऐसे में जैपूर के मार्केट में मौझूद है जहां पर बंद का आवान आंसिक डजर आ रहा है कुछ दुकाने खुली है तो कुछ दुकाने बंद इस समय में एक M.I. मार्केट में मौझूद है जहां पर आप देख सकते हैं दुकानों के ताले जड़े हैं इस समय तक दुकान यहां पर खुल जाती हैं और लोगों की भीड यहां पर एक तरह से कहें कि उमड जाती हैं यह एक तरह से कहें कि बड़ा मार्केट बहुत बड़ा है जहां पर अलगलग ब्राइंड के यहां के सोरूम है और यहाँ पर सोप है लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर जो राजस्तान बंद का आज आवान विविंद संकटोनों दुआरा सोसल मीडिया पर क्या गया है उसका थोड़ा सा आसर यहाँ पर ज्यापूर में भी देखने हों मिल रहा है साथी राजस्तान के आलग आलग ग्रामिन अंचलों की बात की जाए तैसिल इस्तर पर बात की जाए वहाँ पर भी लोगों ने खुद के मन से एक तरह से कहें कि इस कथित महामारी के चलते दुकाने बंद की है और अपने व्यापार को एक दिन के लिए विरो सुरुप्ठावर ठप रखा है इस वज़े से कि सरकार की आंख खुले क्यूंकि अब तक इस कोरण जैसी महामारी लंपी वाइरिस की महामारी को कहा जा रहा है लेकिन उसके चलते सरकार की आंख अभी भी नहीं खुली है तो लंपी वाइरस को लेकर के प्रदेश बंद का वहन किया क्या और यहां देखे प्रदेश बंद का असर भी देखने को मिल रहा है जहां साफताव पर सोचल मीडिया पर भी राजिस्थान बंद का जो ट्रेंड है वो चलता हुआ नजर आ रहा है जहां जैपुर में बंद का आशांकिक असर भी देखने को मिला ग्रामीन आंचल में भी इस बंद का असर देखने को मिल रहा है चारु तरफ राजिस्थान बंद का यह आवहन जो किया गया है वो काफी ज्यादा ट्रेंडिंग होता नहरा रहा है लंपी वाइरस को ले करके बंद का आवाहन किया गया है जिस प्रकार से प्रदेश में लंपी वाइरस का कहर देखने को मिल रहा है जानवरों पे वो काफी ज़्यादा परिशान कर देने वाली बात है क्योंकि हाँ पर जिस प्रकार से गौवन्चों की अमरित्यू हो रही है इस लंपी वायरिस की वज़े से लंपी वायरिस के चपेट में आने से कई गौफन्स जो हैं वो इसकी चपेट में आने से उनकी मिर्टी हो गई है जिसे किसान खासा परिशान इस वक्त नसर आ रहा है कई वैपारियों ने भी इसी को लेकर के अपनी एक रिखा के अनुसार दुकान बंद करके रखा है तो सोशल मीडिया पर भी अब राजस्तान बंद जो है वो ट्रेंट होता नजर आ रहा है और इसी विशा पर तमाम जानकारी अपडेट के साथ हमारे समवादाता विशाल सर्मा चैपूर से सिधा हमारे साथ जुड़ गए विशाल किस तरह की तस्वीरे किस तरह के दृष्टे जैपूर में देखने को मिल रहा है इस वक्त के बंद को लिए करके देखिए धर्टी पर किस कदर काल उमड़ा है कि जब पहले कोरोना महामारे ने इंसानों को परेशान किया और मोत के ग्राश में उपसमाया है लेकिन उसके बाद अब पस्वों के लिए जुस्तरे से लंपी वायरस जो की अभी तक महामारी गोशित नहीं की गिये लेकिन हाला महामारे से कहीं भेंकर है भ्यावा है क्योंकि राजस्तान की तस्वीरे बहुत दरने वाली है लाखों गाये संक्रमित हो चुकी है और हजारों गाये को मौत हो चुकी है उसको विरोध में सरकार की आँख नहीं कुदली ऐसे में अब राजस्तान में सोसल मीडिया पर राजस्तान बंद का आवान किया गया था प्रतिष्टान बंद रखे हैं वहीं ग्रामिन अंचलों की बात की चाहे तो राजस्तान के अलगी फिसों में वहाँ पर ज्याद आसर देखने को मिल रहा है जहां पर दुकाने व्यापारियों ने बंद रखी हैं और दूसरी जगे जो अपने लोग जो रोजमरा के काम दंद जो पहली बार है राजस्तान में और पुर्देश में कि किसी पसू के लिए कि इस तरह का भंद का आवान किया गया है जो कि कहीं न चहीं हलांकि बड़े सहरों में इसका व्यापक्त असर नहीं है लेकिन ग्रामिन अंचलों में तेसल इसका असर काफी देखने को मिल रहा है ग्रामडूम में रोज है क्योंकि सरकार की अब तक नहीं कुली है, नहीं इसको मामारी गोसित क्या है, नहीं इसका टिका करन अब तक प्रभावी रूप से किया गया है कहीं जिले अभी भी इसे अचूते हैं और जिसके वज़े ते लासों के धेर वो गायों के हैं वो लगते वे तश्वीरे जिस तरह से सामना रही है वो बहुत ही डराने वाली है मुख्यमंद्री के ग्रह जिले में तश्वीरे बहुत डराती हैं वहीं विकाने जोत्पूर पस्षी में राजस्तान जादा इस चीज़ों से प्राभावित है जहां पर गायों के जादा मौत होई है और इसके विरोत में आज राजस्तान बंग का आवान क्या गया है बिल्कुल विशाल और इस तरीके से देखे जो गौवंज के स्थिते इस वक्त देखने को मिले यह केवल राजस्तान में नहीं है बलकि बहुत से राजियों में इस तरह के तस्वीरे देखने को मिले फिर चाहे वो 36 गजो या फिर बात हर्याना की कर ले लंपी वाइरस को ले करके सरकार को सतर्क होना काफी ज्यादा जरूरी है और ये भी बहुत जरूरी है कि जो गायों को पाल रहें किसान हैं वो भी खासा ध्यान इस पर दे अब अगर गायों के मेडिसिन की बात की जाए या फिर बात की जाए कुछ गरेलू उपाई की तो इस तरह का कोई भी उपाई इस वक्त देखा जा रहा है जो की कारगर साबित हो रहा हो कि देखें गोसालाओं में और जहां पर घरों में जो पालन कर रहे हैं गायों का महां पर वो अपने एक्थर से कहें कि अपनी इस्तर पर अल्ली से आटे से और जो भी चीजे हैं वो आपने एक तरसे कहा है कि गायों को देर हैं जिन में लंपी लक्षन दिखाई देते हैं हलका बुखार और फॉड़ेफंसी दिखाई देते हैं उनका एलाज शुरू कर दिया जाता है लेकिन कही ना कही जब हालात बे काबू हो जाते हैं उसके बाद उसको गोसालाई किया तो वहां पर बहुत तस्वीर डराने वाली थी जब गायों की मौत हो जाती है ऐसे वहां पर इंतजार किया जाता है कि कब ये मरने वाली है कब ये मरने वाली है रोज पचास सो गायें यहां पर गोसालाओं में मरतीवी दिखाई देती हैं बड़ी बड़ी गोसालाओं म लेकिन जिन गरौ में गाएं जो एक्टरस के – मा के देशा छूब से पुज़ा करते हैं, उसको वहां पर और पाल यूशां करते हैं मैं मानता हूँ , मेरी नजर में सो में से पचास गरौ में गायों की मौत्त हो चुकी है हैं चाये मेरी घर की बात करूँ है दूसरे गरों की बात करूँ सब देक्जाओं हैं वह बहुत डराऊन हैं लेकिन अब तक सरकार की नुमाइंदे बताते कि आंक्डों में इतने गायों की ceremony कोई की मौत हो चुकी है इत्ते गाय शंक्री मित्य कोरे काफ जी एक तरसे कहें कि आंकड़े हैं जमीनी हकिकत धरातल पर एक भी सरकारी नुमाइंदा आंकड़ों की परकने के लिए किसी घर कर कोई रियल्टी चेक नहीं किया गया कहीं जाकर कोई आंकड़ नहीं मांगे गए नही वो खुद एक भी गोसालम अब तक नहीं गहे हैं अलंकि मुख्यमंत्रिय असोग गलोत ने आज फिर सोचल मीडिया के जरी इस तरह की अपील की है लेकिन कहीं न कहीं वो भी धरातल पर किसी भी गोसालम में नहीं गहे हैं और नाहीं इस अलंकि जब कह रहे कि लम्पी हमारी लगातार थैद्ट रही हैं सिर्भ राजिस्तान नहीं दूसरे राज़ी दैसे आपनी जिक्र किया हैं वहां पर भी इस तरह कि-वा Iowa अनूसी नियुन में सौरी ने सौरी हैं किनका इंतिचार के लिए और कितनी मोतों को इंतजार कर रहरी हैं यहां पर लासों के भेर सामने आ रहे हैं जो कि काफी चुंता जाना की तस्वेर हैं अब देखने वाली बात होगी विशाल कि इस बंद के बाद किस तरह की दिरिश्य देखने को मिलता है क्या कुछ बदलाग होता है या फिर इस सिती ज़स्ट की तस होती है आपका बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी जाजा करने के लिए और नजर बनाए रखेगा और फिए अप्टेट इस पर लेते रहेंगे आपसे और इसी के साथ बुलिटेन में बसेत नहीं बने रहे हैं इंडियानी सुराजिस्थान के साथ नमस्कार्ण